मित्रो आज एक विशेष के उपर बात करने के लिए आपको निवन्तन दिया है और हर वर्ष की भाती पिछले लगबग चार वर्ष से हम लोग हर्यणा के सांस्कृतिक राजधानी जिसको कहना चीए कुर्ख्षेत्र में अंतरास्टी गीता जन्ती का एक कारक्रम आयोजिन कर रहे हैं इस कारक्रम की भाव्यता हर वर्ष से आगे बढ़कर के उतरो उतर उतर उसकी भावता बढ़ती जा रही है अब चोके कुर्ख्षेत्र का स्थान हर्याना के इतिहास का हर्याना के संस्कृति का एक ऐसा भावे दो तक है कि जिसका परिचे जैसे जैसे देश और दुनिया में लोगों को पता लग रहा है वैसे वैसे आकशन बढ़ रहा है इस बार यह उत्सव वैसे तो परसों शुरू हो चुका है 23 तारीक को 23 नॉंबर से यह शुरू हो चुका है और 10 दिसंबर तक यह कारकम चलेंगे मुख्य कारक्रम तीन दिसंबर से आठ दिसंबर जो गीता जनती का होगा इसे पहले सर्समेला ये शुरू किया जा चुका है और आठ्स और क्राफ्ट्स के नाते से जो आयोजन है वो भी शुरू हो चुका है इस बार की विशेष्टा है उसमें जो सबसे बड़ी विशेष्टा है कि हमको अतुल्ले भारत यानि इनक्रेडिबल इंडिया ये जो प्रतीक चिन है जिसका उप्योग देश में किसी किसी कारकम के माध्यम से होता है लेकिन भारत सरकार ने इस मौतसमें इस लोगों का उप्योग करने की अनुमति दी है एक बहुत बड़ा एक प्रेस्टिजियस एक काम इस उत्सव के लिए हुआ है ये भी एक संयोग है कि गीता जिनती का स्मापन कारकम होगा उसके एक पख़़डे के अंदर-अंदर इस बार सूर्य ग्रहन का ये भी पंद्रा जिन के अंदर आ रही है और जब भी कभी ऐसा सूर्य ग्रण का मेला लगता है तो उसमें भी लाखों लोग कुर्शेतर आते हैं ये इस बार मेला दस वर्ष के बाद कुर्शेतर में लग रहा है इस बार इता जिनती मौतसव में लग बग पंद्रा देश बहुत से देशों का तो कंफर्मिशन आ गई है कुछ देशों के कंफर्मिशन आने वाली है लेकिन पंद्रा देश हैं जो भाग लेने वाले हैं जिसके अंदर खास करके ब्रिटेन, मौरिशियस, अस्ट्रेलिया, कनेड़ा ये चार देश तो ऐसे हैं जहां गीता जिन्ती के कारकम या तो हो चुके हैं क्योंकि अंतरास्ट्री गीता जिन्ती के कारकम करने के लिए बहुत से देशों ने अपने रुची दिखाई तो सबसे पहला कारकम हुआ था मौरिशियस में उसके बाद यूके में अभी ऑस्ट्रेलिया की तिखियां तै हो गई हैं मार्च दोजार बीस में वहां अंतरास्ट्री गीता जिन्ती का कारकम होगा इसे परकार कनेडा के लोगों ने भी हमको कहा है कि कोई तिखियां तै करके वह आपसमें बात चीत करके उसे विच्वधान उसमें आएंगे कुछ विदेश के विश्वधान वो बिस वार आ रहे हैं जो गीता के उपर अपना शोध करते हैं गीता के बारे में जिनकी रूची है वो सब लोग भी इस वार आ रहे है हर वर्ष हम किसीने किसी एक प्रदेश को अपना पार्टनर प्रदेश इस कारकम में समलिद करते हैं जो भागिदार राज्य होता है और एक देश भी ऐसा जो भागिदार राज्य देश होता है तो इस बार उत्रा खंड जो हो भागिदार राज्य की रूप में भाग लेगा और वहां के भी कुछ सांस्कृति कारकम करने वाले ट्रूप्स वहां के हमारे जो नेता अधिकारी वो भी सब इसमें भाग लेने वाले हैं कुर्शित्र के एर्दगेर्द एक तालिस तीर स्थल जो अटालिस को उसकी प्रदी में हैं उन तीर स्थलों पर भी इस वारे गीता जनते का कारकम किसी ना किसी रूप में हो रहा है इसी समय पर और वहां से भी लोगों का आना जाना कुर्शित्र से उन स्थानों पर जाना उन स्थानों से कुर्शित्र में आना उसका भी प्रबंद किया गया है ट्रांस्पोर्ट विवस्था इसको भी वहां विवस्था की जा रही है ताकि वहां से लोग आना जाना करें गीता के संदेश की प्रदर्शनी समिनार सांस्कृत संद्या शुबा यात्रादी ये जो डिटेल्ड करकम है वो सब आपको मिले होंगे नहीं तो मिल भी जायेंगे मुख्य रूप से उसमें प्रमसोर पर गीता यग्य और पूजन ये किया जाएगा तीन तारिख को जो गीता जन्ती का जो शुबारम का एक प्रकार से जो दिन है तो ऐसा इसके वाद नगुत गीता का सनातन धरम और सार्व हमें कल्याण मिशेपर कुरुशेत वे जाले में तीन दिवसी है अंतरास्टिय गीता संगुष थी इसका भी उस दिन शुबारम किया जायेगा इसमें भाग से प्रोफेसर हेरो हेरो यू की साथो प्यजापान से सुश्री रीकोट सान मौरिशियस से डॉक्टर सुश्री अनिता सेवी गुलम ऐसे ही मौरिशियस इंडिनेशिया बेल्जियम अवरिका एब रिटन इन सब लोगों ने अपनी सहमती दी है जो इस अंतरास्टी गीता सं पनी लाइटन साउंड शो ये भी चलेगा जिसमें माभारत और गीता पर अधारित प्रकाश और द्वनी का जो शो है वो ब्रहम सोर पर इसका आयोजन किया जाएगा प्रतिजन सायकाल जो कलाकार है स्वदेशी और विदेशी भी उन कलारकारों द्वारा गीता श्रीकृष प्रतिजन माभारत कुरक्षेत रादी विशो पर भव्य सांस्कृतिक कारक्रम इनका व्यायोजन प्रतिदिन सायकाल के समय होगा प्रसिद्ध कभी जो है उनकी भी भागेदारी होगी कभी से मेलन भी उसमें बीच बीच में उनका आयोजन भी किया जाएगा अस्तादोशी शलोक ये जो हरवर्शम कारक्रम करते हैं कि ठारा धैयों के ठारा शलोक और अठारा जार विद्धार्थी ये सामुहिक शलोक की एक बहुत अच्छा भवे कारक्रम होता है इस बार ठारा जार विद्धार्थियों के साथ तीन अजार नागरिक अन्य नागरि अन्या ने बहुत से स्थानों पर विभिन धार्मिक और सहावाजिक संस्थाओं के माध्यम से वहां के अपने समय के इसाब से वो भी वहां सामुएक एक इन्ठारा शुलोक का जो वाचन हैं, वो करेंगे. आठ दिसम्बर गीता जिन्ती के देन एक भवे शोबा यात्रा कुर्क्षित्र में, वो भी विभिन संस्थाएं, उसका यजुन करेंगी, वो भी वहां करेंगे. विदिवत जो द्गाटन 23 नॉंबर को हुआ, जिसमें शिल्प और सर्समेले, अंतरास्ति शिल्प और सर्समेले का जो द्गाटन किया गया, उसका समापन 10 दिसम्बर को होगा सर्समेला और जो शिल्प का जो मेला है. शिल्प कारों का यह जो संगम है, सारे देश भर के शिल्प कारों आते हैं, उनको स्थान उपलब करा जाते हैं, और जो बहुत से अगंतुक हैं, वो सब गीता जन्ती के साथ साथ इस शिल्प और सर्समेले का भी उप्योग करते हैं, खरीदारी के लिए, आमान बेचने के लिए कुछ ने ने ऐसे उत्पाद हैं, उनका भी उन सब लों को ग्यान बर्धन होता है, तो इस पर इस परकार की एक बहुरंगी, एक जिसको कहना चीए इंदर धुनुशी छटा, यह वहां भुखती है, जब देखते हैं, तो सारा देश एक स्थान पर आ गया है, ऐसा उस अपना पेवली नुगा बनाएंगी, जैसे श्री गुरुनानक देव जी के पांच सो पचास में प्रकाश परव पर इस बार विशेश परदर्शनी का आयोजन किया गया है, इसके अत्रिक्ष अनुसंधान परिशद, उनके द्वारा भी अंतरास्ट्री गीता मौसव के अस अन्य अंतरास्ट्री ख्याती प्राफ संस्थान ये उस पुस्तक मेले में भाग लेने वाले हैं, गीता मैराथन जिसका आयोजन भी 24 सारी को कली हुआ है, हमारे मंतरी श्री संदीप सिंग जी इन्होंने उस मैराथन का शुबारम कराया, उसको अरिजंडी दी और 6 दौड अजारों लोगों ने उसमें भाग लिया, उसके अंदर प्राइजिस भी रखे गए थे, 31,000, 21,000, 21,000 रुपए, ऐसे मैलाओं के अलग, पुर्षों के अलग, मैलाओं की दौड चार किलोमेटर की थी, पुर्षों की 6 किलोमेटर की थी, तो ऐसे ये पुरुसका रा पर आकर के देख भी सकें, कुर्षेतर में जो शर्धालू आएंगे, ये अठारा नॉम्बर को हो गया है, हो चुका ये, शर्धालू जो आएंगे, उनके लिए भी याता याता विवस्ता ऐसी इस बार की गई है, एक दिसम्बर से और दस दिसम्बर तक, कुर्षेतर के दा पर आनिक बस सेवा, ये शुरू की गई है, हर शेर से, बड़े कस्बे से, गाउ में होते हुए, और उनको तीस स्थान के ओपर यात्रा करने की जो हमारी पहले से कनीती बनी हुई है, पचास प्रेंट किराया, इस से उनको लाया जाएगा, उन बसों को एक स्पेशल पैचा करेगा, योजनामरी यहाई कि जो आने वाले हैं, उनको पहले से कूपन दिये जाए, फिफ्टी पसंट किराया पर, और वो अपने दिन निशिवत के ओपर आ सके, निशिवत पर जा सके, ताके उनका दिन भी निशित हो, यात्रा के समय भी निशित हो, और बसों का उपरा यह पहली बार किया है एक भरिक से एक दिसंबर से 10 कि दारे में से सो बसे यहां इसमें जिले जैसा मनों पंच्कुला यम्नानगर अंबाला कुरक्षेत्र करनाल पानीपद सोनीपद जीन्द कैथल यह नो जिले इसमें जोटे जोप से आते हैं अगली बार देखेंगे कि और इसको विस्तार करना तो बाहर भी करेंगे वैसे हर जिला के अंदर पर भी शे साथ आठ दिसंबर तीन दन गीता जनती के कारकम हर वर्ष की भांती यह भी होंगे कर दो कि वहां सब्वस्थाओं के लिए जया अन्यसेवाय हैं उन सब का भी प्रवंद किया गया है उसका कंट्रोल रूम भी बनाया गया है वैर एक सारी जो गतिविदिया है उसका ध्यान लखने के लिए अलग से सीटीवी कैमराज लगाए गए हैं ताकि प्रवंद में किसी प्रकार का कोई अवेवस्था ना हो और कोई किसी प्रकार की इसे से देख रहे हैं इसा प्रवंद किये गया है जो ऐसे बहुत से और विशे भी हैं जिनकी चर्चा करना यहां ठीक रहेगा महारती का तो जैसा पहले से चलता है उसका हमको यह विशे ध्यान में है यह है कुर्शेत्र को इन कारकम के माध्यम से हम चाहते हैं कि देश और दुनिया का ऐसा एक स्थान बनेती स्थान कि जिसका करशन दिनों दिन बढ़ता चला जाए वहां का चाहें इंफरस्रक्चर है चाहें कि और विकास की चीज़े हैं उसका फैलाव है अलग अलग प्रदेशों के लोग भी वहां आकर की कुछ था ही होश्था आपने बनायें समने यह भी एक विचार किया है यह जोजन बना करके भावन करके बताने वाले हैं कि हर एक प्रदेश यदि चाहे तो अपना को नपहुँ ईक भवन उस प्रदेश के नाते से तीर थीयात्रियों के लिए वो बना सकता है इसके लिए पंद्रासो मिटर से और दोजार मिटर तक ये जगा अम रियायती दरौँ पर हर प्रदेश को दिंगे ताकि वो अपना भाना करके बनाए और वहां के प्रदेश के लोग यहां करके आतरी रह सकें कर सकें हर्याना ने भी ऐसा अपनी पहल जो की है सबसे पहली पहल जहां सदार वल्लब भाई पटेल का स्टेचू बना है स्टेचू अफ यूनिटी वहां पर एक पंद्रा सो स्केर मेटर का एक प्लोट लेकर के हम जल्दी एक भाउन बनारे वाले हैं ताके वहां हर्याना के जो लोग जाए उनको रहने की वस्ता हो सकें इसी परकार तीर स्थानों के उपर और अन्य स्थानों पर विचार चल रहा है कि लोगों के आड़े जाने को सुईदा जनक बनाने के लिए सब्सक्राइब करेंगे अभी कुर्षेतर में मैंने बताए भी विचार हुआ है इसकी योजना फाइनल बनाएंगे लेकिन विचार हो का है कि हम 15 स्केर में जगा देंगे और जिसमें प्रारम में 10 15 प्रदेश यो लेना चाहेंगे उनके लिए जगांप लगत करेंगे एक बड़ी योजना जिसकी घुशना मैंने हरिद्वार में की थी कि भारत माता मंदिर हम कुर्षेतर में बनाएंगे उसके लिए पाच एक भारत दर्शन नाम से कोई एक स्थान बनाया जाए अगर ऐसा बनता है तो फिर बाकी प्रदेशों की जगा जो हम देने वाले हैं उसी स्थान पर दे सकते हैं तो ऐसा पूरे देश के लोग जब आते हैं तो लगू भारत के रूप में और पुर्षेतर का एक धार्मिक और स संस्तान हैं संस्ताइं हैं वो भी कुर्षेतर को अपना मेहत्व करहें ले से जिया हа जियोगी टा संस्तानम अक्षरधां मंदिर इसकॉन मंदिर और ग्यान मंदिर इनका निरौन करें भी हो रहा हूरा है तो एक प्रकार से एक ऐसा स्थान जो विदर्थियों को जिनको मैंने बताया अभी चोंके भारत माता मंदर नाम से इतना ही है कि पूरे देश के लोगों का एक सांस्कृतिक केंदर बने और मंदर भी बनना है तो जैसे हरीद्वार में स्वामी सत्यमित्राजिय के प्रितनों के द्वारा जो हुआ मंदर बनाया गया गुषिक हिर देश को भी बनेगा अभी तो मैंने बताया है लेकिन इसाओर हम आगे बढ़ रहे हैं उसका जो योजना संक्लित होगी वह आप लोगोãy नहीं उसी का स्वरूप भारत दर्शन के इंदर बना दिया जाए ऐसा सुझावाया है तो आगे बढ़ना है बात तो कुल मला के भारत माता मंदिर होगा उसे भारत दर्शन का भी कोई कल्पना होगी तो उसकी योजना सब बनाएंगे लेकिन उस वर आगे बढ़ रहे हैं ता गया है कुर्शेतर में उसको शामिल कर लिया है ताकि श्री किशना सरकेट का जो बजट है उसमें जो जो स्थान आएंगे उन सब में से भी उस सरकेट में कुर्शेतर को शामिल करके और उसकी बजट का उपयोग उस सरकेट के लिए किया जा सके इस स्कीम के तहट जो कुर् 344 है इस 48 कोस में 134 स्थान ऐसे हैं चोटे चोटे गाउं में भी ऐसे प्राचीन महत्व के स्थान वो हैं कहीं स्रोवर बना है कहीं मंदिर बना है कहीं बहुत पुराने काल के ऐसे अवशेशों मिले हैं उन सब का भी विकास करने की बाद यह उसमें है जहां तक पेजल और के आसपास रह disposus हो ब्हारत के जो तीज तीस सवचस्थानों की सूची यानि ब्रहव सुच्छस्था यह रहे हमेशां के लिए उसमें शामिल कर लिया है तो सवचस्थान के नातें से कूप बहुत बड़ा एरिया है बहुत लोग उसमें आते हैं उसकी सवच्चता का भारस दोए क 겁니다 रिंद्व कर्पूरशन कर्परेशन ने से माध्य Bin में इस अफोने माला है जो पेया के माध्यंस तो अबsu है नहीं इतना उखर नहीं होगा लेकिन जितनी हावशकता हो कि इतना मांग करेंगे हमको तो सब को मिला करके कुर्शेतर को हुवे कुर्शेतर बनाना है इसी एक क्यादार पर नहीं बनाना है जो मानुभाओं ने अपनी सहमती दे दी है अभी जैसे उत्राखंड मैंने बताया कि भागीदार राज्ये होगा तो उसमें उत्राखंड के मुख्यमंतरी उद्गाटन के अवसर पर आएंगे तीन दिसंबर को हिमाचर के स्पीकर्स श्री राजी बिंदल भी आएंगे साथ तारिकों श्री प्रदाल प्रलाद पटेल जो आर्टन कल्चर के मिनिस्टर हैं सेंटर में वो आने वाले हैं वातिजिनता पाइटी के कारेकारी रास्टी अद्धिक श्री जेपी नडड़ा वो आने वाले हैं आठ तारिकों श्री नितिन गड़गरी उनका समय तेह हो गया है और उत्राखंड की राज्येपाल भी समापन अवसर पर रहेंगी श्रीमती बेवी राणी भरोया इसके तरिक जो विदेशों के लोग हैं उनका जेसे मैंने बताया के पंदरा देशों में से लोग आने वाले कुछ राजदूत हैं उनका भी पत्रम को मिला है जो यहां राजदूत हैं नेपाल के उपराजब उचायुक्त लिप्टियाई कमिशनर उजवेकिस्तान के राजदूत इस तरह ब्रिटन के दूतावास के उचादिकारी तो ऐसे कुछ यह लोग भी आने वाले हैं इस प्रकार कुर्ख्षेत्र को एक दिव्य कुर्ख्षेत्र इस प्रकार का एक संग्या दी गई है कि हम आगे चलकर के इसको भूब जैसे मने बताएक सांस्कृतिक राजद्धाने की रूप में हर्याना में सस्थान विक्सित करें कि देश और दुनिया के लोगों का एक प्रेटन का एक केंदर बने एक ब्रह्मन का केंदर बने सांस्क देश्वी से एक अध्यन का एक केंदर बने रिसर्च का केंदर बने और जैसा हम जानते हैं कि कोई भी समाज कोई भी देश प्रदे इसको कितना जादा उजागर करके आने वाली पीडियों को बता सकते हैं, उतना ही आने वाली पीडियों संसकारित होगी, गौरवानवित होगी, उतना ही उनको अपने प्रदेश और देश के ऐसे महत्व को ध्यान में रखते हुए देश और दुनिया में काम करने का अच्छा development board जिनके chairman हमारे governor साथ हैं उनकी देख रहे हुए सब होता है संस्ताइं भी धिर दर इसमें बढ़ने लग गई हैं तो जितनी संस्ताइं ज़्यादा बढ़ेंगी उतना इसका स्वरूप और ज्यादा निखरेगा ऐसा मेरा मांगा है पिछली बार राश्पती जी दो साल पहले आये थे लेकिन इस बार उन्होंने कहा कि सब्सक्राइब होती है और अभी आज कल्चों के सेशन चल रहा है इसलिए बहुत तो जो मंत्री हमारे वह उसमें लगे हैं लेकिन अभी हमने पतर भीजे हुए हैं बहुत रोगों से बासी चल रही है तो मैंने बता चार-पांच का तय हो गया है और बाकी सियम हरेड़ा हर लगे तो पूरा का अपना बजट है बाकी संस्ताओं का अपना बजट है इसके लिए पिछली बार कितना हुआ तो तो बदा सकता हूं कितना है तेरा क्रोड का बजट बनाया थे लिए दस से नीचे हमने काम चला लिया था इस वार भी यह तो यह तो यह तो मौत सब की बात कर रहे हैं इंफा सक्टिय तो जैसे बने बताया ना कि इसमें केंदर सरकार का भी बजट है प्रदेश का अपना है कोर्पेट्स का अलग है तो अब यह सारे बजट जब मिलते चले जाएंगे तो चीज़ें आगे बढ़ती चली जाएंगी अभी तो हमने जैसे पिछली बार ब्रह्म सुरूर के उपर अलग से उसके उसरी वस्ता की बड़ा एक काम कर दिया पानी का जो प्रवाह था वो ब्रह्म सुरूर के साथ जुड होता है तो ऐसा उसकी रिसाइकल लगातार होने से अब वो पानी की जो स्वच्छता है वो लगातार बनी हुई है इसी प्रकार जोती सर में भी हमने पीछे लाइटन साउंड एक कारकम जिसका मुद घाटन करने गया था वो भी एक संस्था ने सारा पैसा उसका खर्च किया इसी प्रकार जो कृष्चना सरकेट है जिसका मैंने जिकर किया कि उसका सौ क्रोड रुपया नाइंटिफाइव क्रोड सम्थें तो यह कृष्चेतर के लिए तैकिया गया उसका काम चलो चुका है कुछ हो गया कुछ आगे चलेगा पावर गेड कार्परेशन ने भी साथ क कृष्चेतर के लिए मंजूर किया है तो मैं बताया कि संस्थाएं भी बहुत आगे आ रही है क्योंकि शर्दा का भी भाव है लोगों में उत्सा भी है और सबको लगता कि कैसा हरियाना का एक दिवस्थान बनना चाहिए ताकि जैसे आज हम मानलो बड़े-बड़े स्थान बार कोई 23 लाख लोग जो है इन चालिस उससे पहले 23 होगा या इसा कोई 30 और 40 लाख के बीच में लोग पिछले बार आये हैं तो इस बार उससे ज्यादा ही एक्सपेक्ट करते हैं और जैसे मैंने बता है कि इस वाद सूर्य गरण होगा तो उसमें भी बहुत बड़ी संख कंट्री कौन है नेपाल को नेपाल को निमतन दिया हुआ है लेकिन एक उसमें चोके पहले क्या होता था कि अंतरास्टी है जब हम स्तर पर निमतन देते थे तो बहुत देश स्वीकार हो जाते थे इस बार जो विशह आ गया वो केते हमें वहां पार्टन बनाने की बजाए ह अपने देश में का कम करेंगे तो अपने देश में का कम करने के लिए बल्के वह हमें आग रहे करते हैं का यहां आ जईए तो अपने त्यारी में बताया तीसी और डेट तेट के नाड़ा हम भी वहाँ जाएं तो एक पर करसे भी वागेदारी है हमरे तो पैसा लग चुका शुरू हो गया लगणा? तो पैसा बुझा हो लिए मजरात से बुझा ने शामिल तो बहुत पहले हो कर दो गया कि पर संक्षन हो गया कुछ पैसा उसमें आ गया लग कुछ और चल रही ना करे है उस में कृष्ट के स्वाइब सरक ना करके निद्हें यह तो दुट चोंड हम हर्याना में गूड़िशन को और आगे बढ़ाएंगे इसमें आपका सबका युगदान चाहिए और अवंत में इन दस दिनों में आप सब लोगों से भी निवेदन हैं कि आप उसमे जितना अधिक से अधिक बार अदिक से दिक समय लगाने के लिए आएं, आपका स्वागत होगा, बहुत बहुत धन्यवाद, धन्यवाद. असलों तर अितने के हैं जो पहल वैं कि अद्थ अधने देखों सों सब लोग सब लोग मुजण के लिए बिदी खिरा न। है, वहाद समारी सावरे भाई । नहादेव mae नहादे ग्याद मीराặt अडे प्सका इर लोगिर मीरादी प्सक्राश कि दो